हेलो वेलकम फ्रेंड, एक बार फिर स्वागत है आपका Study Heights पर। मैं हूं KS TOMAR। दोस्तों आज हम बात करेंगे असाइनमेंट रिलेटेड एक टॉपिक पर जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। जैसा कि आप सभी जानते हैं, इग्नू में असाइनमेंट बनाकर सबमिट करना एक मैंडेटरी प्रोसीजर है जिसको सभी स्टूडेंट फॉलो करते हैं, चाहे वो बैचलर डिग्री प्रोग्राम के स्टूडेंट हों, मास्टर डिग्री प्रोग्राम के स्टूडेंट हों या फिर डिप्लोमा या सर्टिफिकेट। तो सभी के लिए मैंडेटरी प्रोसीजर जो है, सो इसी से रिलेटेड जो आज का हमारा टॉपिक है वो है कि इग्नू में असाइनमेंट बनाकर सबमिट करने के क्या बेनिफिट्स आपको होते हैं। सो मोस्टली स्टूडेंट सोच रहे होंगे कि असाइनमेंट बनाकर सबमिट करने से उन्हें असाइनमेंट्स के मार्क्स मिलते हैं जो उनके थ्योरी मार्क्स के साथ ऐड होते हैं। तो ये तो एक बेनिफिट आपका है ही, बट उससे अलग भी दो ऐसे बड़े बेनिफिट्स हैं जो आपको मैं बताना चाहता हूँ। तो सबसे पहला बेनिफिट है कि जब भी आप सेल्फ असाइनमेंट बनाते हैं, सेल्फ असाइनमेंट से मेरा मतलब है कि आप खुद अगर असाइनमेंट प्रिपेयर करते हैं बिना किसी के कॉपी किए हुए, तो उसका सबसे बड़ा बेनिफिट आपको असाइनमेंट्स का मिलेगा। क्योंकि जब भी आप कोई भी असाइनमेंट प्रिपेयर करेंगे तो असाइनमेंट में ऑलमोस्ट आपके 50 से 60% टॉपिक्स कवर किए जाते हैं जो भी आपके कोर्स में होते हैं। तो अगर आप असाइनमेंट खुद बनाते हैं तो आप उसे डिटेल में बनाकर सबमिट करते हैं, एक एक क्वेश्चन को अच्छे से देखते हैं और हर चीज़ को पढ़कर ही बनाते हैं, जिससे आपके एग्ज़ाम में काफ़ी हेल्प मिलती है। क्योंकि असाइनमेंट सबमिट करने के एक या डेढ़ महीने बाद एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाते हैं, तो वो काफ़ी अच्छा रहता है कि आपके लिए कि आप असाइनमेंट खुद बनाएं ताकि आपको सारे क्वेश्चंस याद रह सकें और एग्ज़ाम के टाइम पर आपको सिर्फ लास्ट मिनट स्टडी से ही आपको अपने एग्ज़ाम में कोई प्रॉब्लम फेस ना करनी पड़े। तो इसलिए अगर आप खुद असाइनमेंट बनाकर सबमिट करते हैं तो वो सबसे बेस्ट ऑप्शन है आपके एग्ज़ाम प्रिपरेशन के लिए। तो इससे आपको काफ़ी हेल्प मिलती है। इसलिए असाइनमेंट सबमिट करने का सबसे बड़ा बेनिफिट ये होता है कि आपके एग्ज़ाम की प्रिपरेशन भी साथ-साथ हो जाती है। अब बात करते हैं सेकंड पॉइंट की कि जो आपके असाइनमेंट्स हैं अगर आप इन्हें खुद बनाकर प्रिपेयर करते हैं तो इसमें आपके मार्क्स भी काफ़ी अच्छे आपको मिलेंगे, क्योंकि एज़ कंपेयर टू कॉपी और पेस्ट असाइनमेंट अगर आप बनाएंगे तो उसमें आपको काफ़ी कम मार्क्स देखने को मिलेंगे, क्योंकि ऑलमोस्ट सभी स्टूडेंट के सेम असाइनमेंट होते हैं, जिसकी वजह से काफ़ी कम मार्क्स उन्हें प्रोवाइड किए जाते हैं और एग्जामिनर एक ही बार में पकड़ लेते हैं कि आपने असाइनमेंट कॉपी करके बनाए हुए हैं। तो इसलिए जब भी आप असाइनमेंट बनाएं तो कॉपी पेस्ट बिल्कुल ना करें और साथ ही साथ असाइनमेंट बनाते समय असाइनमेंट अब जब भी आप बनाएंगे अपनी लैंग्वेज में बनाएंगे, जिससे आपको मार्क्स भी अच्छे मिलेंगे और किसी से असाइनमेंट कॉपी भी नहीं होगा। तो इसलिए सेल्फ असाइनमेंट बनाएं ताकि आपके मार्क्स इंप्रूव हो सकें और बाकी स्टूडेंट के कंपैरिजन में आपको अच्छे मार्क्स मिल सकें। देन उसके बाद जैसा कि आप सभी सोच रहे थे कि असाइनमेंट का जो सबसे बड़ा बेनिफिट है वो मैं आपको लास्ट में बता रहा हूँ, क्योंकि काफ़ी स्टूडेंट इसके बारे में जानते भी होंगे। जैसा कि आप सभी जानते हैं, आपके असाइनमेंट के 30% जो वेटेज है वो आपके ग्रेड कार्ड में काउंट होता है। यानी कि अगर आपके असाइनमेंट में 100 में से 100 मार्क्स हैं तो उसके 30% मार्क्स यानी 30 नंबर आपके थ्योरी मार्क्स के साथ आपके ग्रेड कार्ड में ऐड किए जाएंगे। सपोज that आपके थ्योरी में 70 में से 50 मार्क्स हैं, सो आपके असाइनमेंट के 30% और आपके और आपकी जो थ्योरी के मार्क्स हैं उसका 70% यहाँ पर काउंट किया जाता है और उनको टोटल करके आपके मार्क्स आते हैं। तो इसलिए आपके मार्क्स काफ़ी इंप्रूव हो जाएंगे। इसलिए असाइनमेंट आपको खुद बनाने चाहिए और अगर आप कॉपी करके भी कहीं से बनाते हैं तो उसमें भी आपको कुछ चेंजेस करने पड़ेंगे जो मैं आपको आने वाली वीडियोस में बता दूंगा। सो फिलहाल आपको इन सभी बातों का ध्यान रखना है क्योंकि असाइनमेंट सबमिट करने के आपको सिर्फ बेनिफिट्स ही होंगे, कोई किसी तरह का डिसएडवांटेज नहीं होगा। तो इस बात का खास तौर पे ध्यान रखें कि असाइनमेंट बनाकर हमेशा टाइम पर सबमिट करें ताकि आपको अच्छे मार्क्स मिल सकें और टाइम पर आपका रिजल्ट अपडेट हो जाए। सो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो और ये टॉपिक आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। और इनकेस अगर आपका कोई क्वेश्चन इस टॉपिक से रिलेटेड रह गया हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। और आने वाली नेक्स्ट वीडियोस में मैं आपके लिए इसी तरह के नए टॉपिक्स लाता रहूँगा जो भी आपकी प्रॉब्लम्स हैं ताकि वो सॉर्ट आउट हो सकें। और अगर आप फर्स्ट टाइम इस चैनल पर विजिट कर रहे हैं या आप या आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और आने वाली सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे, तो बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें। सो मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो और नेक्स्ट टॉपिक पर। Till then take care and good bye.